Graduation में एडमिशन की प्रक्रिया शुरू हो रही है। स्नातक में दाखिले के लिए छात्र जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। लॉकडाउन के बाद आप लोग का ऑनलाइन पोर्टल खुलने वाला है, तो बिल्कुल ध्यान से पूरी वीडियो देखेंगे। कॉलेज की एडमिशन की हर अपडेट सिर्फ और सिर्फ आपको ABHISHEK Tutorial पर मिलती है। तो इसी वक्त चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन है उसे प्रेस कर लें, ताकि हर अपडेट आपको एडमिशन के रिगार्डिंग मिलती रहे। Bihar के सभी यूनिवर्सिटी का जिक्र करने जा रहे हैं, तो आप किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आपका एडमिशन जो है ऑनलाइन होने जा रहा है। कब से होने जा रहा है सब कुछ इसमें बताया जा रहा है, तो बिल्कुल ध्यान से सभी को वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। इंटर पास सभी छात्र और छात्राएं, बिल्कुल मैं यहाँ पे आपके सामने दिखा रहा हूँ, ठीक है, जो जैसे मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ कि आपके सामने परीक्षा न्यूज़ पे मैं जा रहा हूँ और परीक्षा न्यूज़ पे जो आर्टिकल आया है सब कुछ मैं आपको वहाँ पे दिखा रहा हूँ आपके सामने। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने परीक्षा न्यूज़ खोल लिया है, ठीक है। परीक्षा न्यूज़ पे मैं क्लिक करके जा रहा हूँ आपके ऑनलाइन एडमिशन के रिगार्डिंग जो यहाँ बताया गया है बहुत सारे डिटेल्स आपके सामने बताने कि आपको कैसे ऑनलाइन एडमिशन लेना है, कब आपका ऑनलाइन जो है पोर्टल चालू हो जाएगा, सब कुछ यहाँ पे अपडेट आ गई है, आप खुद भी देख सकते हैं, ठीक है। लॉकडाउन के बाद जो है ऑनलाइन पोर्टल यहाँ पे खुलने जा रहे हैं। तो सीधे मैं आपको न्यूज़ पे लेकर चलता हूँ, ठीक है, जहाँ से आपका पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। आप किसी भी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, चाहे पटना यूनिवर्सिटी के हैं, पाटलिपुत्र मगध यूनिवर्सिटी, पूर्णिया यूनिवर्सिटी, ठीक है, Bihar के मुजफ्फरपुर यूनिवर्सिटी, सभी का यहाँ पे अपडेट आ गया है, क्योंकि मुजफ्फरपुर एडमिशन में शुरू हो चुका था वहाँ और उसके बाद जो है रोक लगा दी गई थी और उसके बाद जो है लॉकडाउन के बाद पुनः ये पोर्टल जो है वो खुलने जा रहा है। तो यहाँ पे देखिए कि Bihar विश्वविद्यालय स्नातक पार्ट वन में दाखिले के लिए फिर से पोर्टल खुलेगा। लॉकडाउन खत्म होने के साथ ही पोर्टल खोला जाएगा। छात्र विश्वविद्यालय की वेबसाइट पे ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। छात्र कल्याण अध्यक्ष डॉक्टर अभय सिंह ने कहा कि अभी एक जून तक लॉकडाउन है। आपको पता है कि एक जून तक लॉकडाउन है, इसके बाद यदि लॉकडाउन नहीं होता है, यानी एक जून तक लॉकडाउन है, इसके बाद लॉकडाउन अगर आगे नहीं बढ़ता है तो कुलपति के आदेश पे फिर से एडमिशन पोर्टल जो है वो खोल दिया जाएगा, यानी पार्ट वन में एडमिशन की प्रक्रिया जो है वो शुरू की जाएगी। कोरोना संक्रमण बढ़ने पर पोर्टल बंद कर दिया गया था। आपको बता दें कि स्नातक पार्ट वन में यहाँ पे एडमिशन जो है कुछ लोगों का हुआ भी था, जिसमें बयालीस कॉलेज समेत अठहत्तर कॉलेज जो है उनमें लोगों ने ऑनलाइन आवेदन भी किए थे, लेकिन जैसे ही लॉकडाउन लगा ये प्रक्रिया बीच में रोक दी गई थी। सभी यूनिवर्सिटी की बात। हेलो बच्चों, पढ़ाई में डाउट्स आते हैं, घबराइए मत, सबका सोल्यूशन है डाउटनट पर। बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हैं या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा है, बस आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको उस क्वेश्चन का वीडियो सोल्यूशन मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, सीबीएसई का हो, यूपी, Bihar, महाराष्ट्र, राजस्थान, एमपी, या किसी अन्य बोर्ड का हो, चाहे आईआईटी नीट या क्लास छठी से बारहवीं का सवाल हो, सबका जवाब मिलेगा डाउटनट ऐप। या फिर कोई भी सब्जेक्ट हो, physics, chemistry, math, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब मिलेंगे आपको डाउटनट ऐप पर। साथ ही अब डाउटनट ऐप पर पढ़िए कोटा की बेस्ट फैकल्टी जैसे GB sir, NB sir, Akanksha ma'am, Prince sir जैसे टॉप टीचर से। यानी अब पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पर। तीन करोड़ से ज्यादा बच्चे डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कर चुके हैं। आप भी जाइए और डाउटनट ऐप को इंस्टॉल करें। तो यहाँ पे देखिए क्या बोला गया है कि विश्वविद्यालय के अनुसार सीबीएसई यानी सीबीएसई बारहवीं की परीक्षा अभी अधर में लटकी है। आपको बता दें कि बारहवीं की जो परीक्षा है सीबीएसई का, उसका जो है अभी पेंडिंग चल रहा है। कभी बोला जा रहा है एग्ज़ाम कैंसिल होगा, कभी बोला जा रहा है एग्ज़ाम होगा। इसलिए बिहार बोर्ड के हज़ारों छात्र रिजल्ट आने के बाद भी घर पे बैठे हैं। इन छात्रों का पहले रिजल्ट आने के बाद भी कोई लाभ नहीं हुआ है। लॉकडाउन के बाद सीबीएसई की परीक्षा को लेकर कुछ फैसला होगा, इसे देखते हुए अगले माह पोर्टल खोलने पर निर्णय होगा। यानी देखिए लॉकडाउन के बाद सबसे पहला जो फैसला होगा वो सीबीएसई रिजल्ट को लेकर फैसला होगा कि सीबीएसई का ट्वेल्थ का एग्ज़ाम होगा या नहीं होगा, क्योंकि पटना यूनिवर्सिटी या किसी भी यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन होगा उसमें सीबीएसई के छात्र भी एडमिशन में भाग लेते हैं। तो ऐसे में सीबीएसई का रिजल्ट यानी यहाँ पे बिहार के सभी यूनिवर्सिटी में जो एडमिशन है ऑनलाइन का वो 11 से 3 बजे तक तो होगा, लेकिन जो है वो जून के प्रथम सप्ताह से शुरू हो जाएगा। जो अन्य यूनिवर्सिटी है, जो टॉप यूनिवर्सिटी में गिनती आती है, जैसे कि पटना यूनिवर्सिटी है, तो इसमें जो है छात्रों को कुछ दिन इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि सीबीएसई का रिजल्ट जब तक फाइनल नहीं होता है बारहवीं का, ऐसे में पटना यूनिवर्सिटी अपना यूनिवर्सिटी का एडमिशन पोर्टल नहीं खोल सकती, क्योंकि सीबीएसई के मैक्सिमम स्टूडेंट पटना यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए अप्लाई करते हैं, तो उनका रिजल्ट में ही सब कुछ यहाँ पे डिपेंड करता है। तो जून के प्रथम सप्ताह में सीबीएसई का रिजल्ट भी जो है वो फाइनल किया जाएगा कि एग्ज़ाम होगा या क्या होगा। और ऐसे में जो है पटना यूनिवर्सिटी जो है जून के प्रथम सप्ताह के बाद भी अपना ऑनलाइन पोर्टल खोल सकती है। तो बिल्कुल तैयार हो जाएं आप लोग एडमिशन के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि सभी अपडेट आपको मिलती रहे।